दोस्तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो करीए काफी दिनों से व्यूज भी नहीं बढ़ रहे हैं और चैनल पे सस्क्राइब भी नशी बढ़ रहे हैं तो प्लीज सस्क्राइब करके सपोट करिये बहादुर नाम के शेहर में एक बहुत पुराना घर था उस घर को सब लोग भोतिया और अब शकुनी कहते थे क्यूंकि जो भी वहार रहने जाता उनकी किसी ना किसी वज़े से मोत हो जाती थी इसलिए वो घर खरिद में के लिए कोई भी तयार नहीं होता था एक बार विज़े नाम के शक्स में उस घर को बहुत ही सस्ते दाम में खरिद लिया और अपने बेटे मोनु के साथ सारा सामान लेकर वहार रहने आ जाता है घर में शिप्ट होने के एक दो दिन में ही विज़े को अपने आसपास अजिबो गरीब गटनाए घटित होने का एसास होने लगा पहले तो वह उसे नजर अंदाज कर रहा था लेकिन जब उसे घर में किसी की मोजुदगी का एसास होने लगा तो वह सतर्क हो गया एक दिन मोनू दोरता हुआ विजे के पास आया और कहने लगा कि कि वाश्रूम में पानी अचानक बंद हो गया और उसने वहाँ सपेत कपड़े में एक आवरत को देखा इतना कहते कहते मोनू अचानक चुप हो गया और विजे की ओर उंगली दिखाते हुए कहने लगा पापा वो अवरत आपके पीछे खड़िये इतना कहकर मोनू डर से चीकने लगा विजे मोनू को गोद में उटा कर उसी वक्त घर से बाहर निकल गया मोनू बहुत सम गया था तो उसका डर भगने के लिए विजे ने उसके लिए एक कुत्ता खरीदा और उसे साथ लेकर तीनो घर वापस आ गए एक रात भहुत तेज बारिश में जब आचानक घर की विजली चली गई विजे ने घर से जाक कर देखा तो आसपास के सभी घरों में विजली थी सिवाए उनके घर को छोड़ कर तो उसे लगा कि जरूर पावर सप्लाई में कोई गरबड हुई हो इतने में विजे को मोनु के जोर से चीकने की आवाज आती है विजे दोड़ता हुआ टॉर्च लेकर उसके पाच जाता है मोनु को दोबारा से घर में हुआ अवरत दिखाई देती है मोनु को सहमा देखकर विजे उसे अपने साथ बिजली ठीक करने के लिए पावर हाउस ले जाता है उनका कुत्ता भी यहाँ वाहाँ देखते हुए जोर जोर से भुकने लगता है विजे को अबास होता है कि कोई उनके पीचे पीचे आ रहा है पावर हाउस का दर्वाजा खोलते ही विजे को सामने एक लाश दिकाई देती है लाश को देखकर मोनू भी डर के मारे चिल्लाने लगता है विजे अपने बेटे को लेकर तुरन दर्वाजा खोलकर घर से बाहर बागने की कोशिश करने लगता है घर से बाहर निकलते हुए, अचैनक विजय का पाव दरवाजे के पास बनी लकडियों की शिडियों में फंच जाता है और बहुत कोशिस करने पर भी वह पाव बाहर नहीं निकल पाता है मोनु अपने पापा को बाहर खिचने के कोशिस करता है लेकिन काफी फर्यास करने पर भी वह विजे को बाहर नहीं निकल पाता कोई उपाई न सुझने पर मोनो अपने कुट्टे को लेकर वापस घर के अंदर चला जाता है और दर्वाजा खुद बखुद बंद हो जाता है वह विजे भी करीब 15 मिनट तक मशक्कत करने के बाद अपना पाउ पाहर निकलने में सपल हो जाता है विजे दोरता हुआ घर के अंदर जाता है और चारो और मोनो की तलाश करता है ना तो मोनो और ना ही उस कुट्टे का कुछ पता चल पाता है बहुत दुणने पर भी जब दोनों नहीं मिलते तो विजे हार मान लेता है और उनके दोबारा मिलने की आस में वही रहने लगता है कुछ दिन बाद विजे बिजली की लाइन को ठीक करने के लिए एक इलिक्ट्रिशन को बुलाता है लेकिन घर में दाकिल होने से पहले ही वह दर्वा जैसे ही उल्टे पेर भाग जाता है विजे के पूचने पर वह कहता है कि आपके घर में एक अवरत, एक बच्चा और एक कुट्टे का भुद दिकाई दे रहा है इलिक्ट्रिशन की बात सुनकर विजे उदास हो जाता है उसे एसास हो जाता है कि अब उसका बेठा कभी लोटकर नहीं आएगा जिसके बात विजे वह घर छोड़कर चला जाता है और कभी लोटकर नहीं आता दोस्तों कहानी अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और हमारी ऐसी ही दूसरी कहानी सुनने के लिए स्क्रिन पे जो वीडियो दीख रहा है उसे क्लिक कीजिए